Hello friends, welcome to my channel herbs and spices. आज हम बनाने जा रहे हैं करेला दो प्याजा। इसमें दो तरह के मैंने प्याज कट किए हैं। सबसे पहले करेले को कट करके छीलकर और दो हिस्सों में कट करके इसको तीन चार घंटे के लिए नमक लगाकर रख दिया है ताकि करेले का कड़वापन सारा निकल जाए। थ्री से फोर घंटे के बाद देखिए इस तरह से दो तरह हिस्सों में कट करके मैंने नमक लगाकर रख दिया। उसके बाद मैंने सभी करेलों को अच्छे से धोकर नमक सारा उतार दिया और इस तरह से उसके पीसेस कर लिए हैं। मैंने कुछ प्याज मोटे काटे हैं और कुछ प्याज का बारीक पेस्ट कर लिया है, बारीक पीस लिया है उसको। अब हमने कढ़ाई में सरसों ऑयल डाला है और सबसे पहले हम उसमें करेला फ्राई करेंगे। ये देखिए, अब हम करेले को लाल होने तक इनको फ्राई करेंगे। जो प्याज मैंने बारीक काटे हैं उसमें मैंने हरी मिर्च भी आ, साथ ही बारीक पेस्ट बना लिया है। पूरी तरह से पेस्ट नहीं बनाया, लेकिन थोड़ा दरदरा सा मैंने उसको पीसा है ताकि थोड़े थोड़े मोटे रहें प्याज। और कुछ प्याज मैंने चार हिस्सों में काट कर थोड़े मोटा पीसेस उसके रखे हैं। ये देखिए करेला फ्राई हो गया है अच्छे से, रेड कलर का करेला फ्राई हुआ है। अब हम उसी तेल को में सबसे पहले बारीक प्याज डालेंगे। प्याज और हरी मिर्च जो हमने कट करी थी और जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था वो मैं वो डाले हैं। उनको अच्छे से भूनने के बाद थोड़ा जब वो गुलाबी कलर के आ जाएंगे तो हम उसमें दूसरे तरह के जो कट किए हुए प्याज हैं वो भी हम डाल देंगे। ये देखिए वो भी डाल दिए मैंने। अब हम थोड़ी देर के लिए इनको भी थोड़ा सा लाल होने तक भून लेंगे। प्याज देखिए अच्छे से भुनने शुरू हो गए हैं। अब हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। दो चम्मच, दो छोटे चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है और जितने हमने प्याज लिए हैं उसके अकॉर्डिंग ही मैंने थोड़ी सी हल्दी भी डाली है। हरी मिर्च हम पहले डाल चुके हैं तो लाल मिर्च नहीं डालेंगे। अब हम इसमें करेले डाल देंगे, नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार और करेले की क्वांटिटी के हिसाब से डाल लीजिए। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाकर उसको ढककर पकने के लिए रख देंगे।
थोड़ा ढककर पकाएंगे हम इसलिए क्योंकि करेले को थोड़ा सॉफ्ट हमने करना है। तो अगर हम थोड़ा पानी डाल देंगे तो ये अपने आप ही थोड़ी देर बाद पानी सारा सूख जाएगा। और देखिए साइड में तेल करेले ने अपना छोड़ना शुरू कर दिया है। और देखिए कितनी, कितना अच्छे से ये गल भी गए हैं, सॉफ्ट भी हो गए हैं और ज़्यादा करारापन भी इनका ख़त्म हो गया है। अब हम इस स्टेज पर हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे अच्छे से मिलाकर। ये देखिए करेला हमारा, करेले का बहुत टेस्टी सब्जी हमारी तैयार हो गई है। ये मैंने आयरन की कढ़ाई में बनाए थे, तो हम ज़्यादा देर तक आयरन की कढ़ाई में इसे नहीं रखेंगे, तो इसलिए मैंने इसको दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। वो स्टील का बर्तन है, मैं उसमें निकाल कर इसको रख लूँगी। करेला खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसको रोटी के साथ और पराठे के साथ खाएं तो बहुत ही स्वाद लगता है। साथ में आप दही ले सकते हैं। ये देखिए सब्जी बनकर तैयार हो गई है।